हेलो स्टूडेंट्स, मेरे चैनल LFD Hindi tutorial में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा 10 की क्षितिज पुस्तक के गद्य भाग से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। ये प्रश्न आने वाली राजस्थान बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। इन प्रश्नों को पढ़ाने से पहले मैं सभी स्टूडेंट्स से कहना चाहूँगी कि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे आने वाले हर नए वीडियो का लाभ सबसे पहले आपको मिल सके। गद्य भाग में पाठ 10, एक अद्भुत अपूर्व स्वप्न, जिसके लेखक हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। इस पाठ में से महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर हैं, जिसमें पहला प्रश्न है, एक अद्भुत अपूर्व स्वप्न निबंध में भारतेंदु जी ने किस पर व्यंग किया है? ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 2, लेखक ने देवालय बनाने का विचार क्यों त्याग दिया? ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर 3, भारतेंदु जी की शैली पर प्रकाश डालिए। ये निबंधात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर 4, पंडित प्राणांतक प्रसाद की क्या विशेषता बताई गई है? ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। पाठ 11, ईदगाह कहानी, इसके कहानीकार है मुंशी प्रेमचंद। इसमें पहला प्रश्न है, हामिद ने चिमटे की उपयोगिता को सिद्ध करते हुए क्या-क्या तर्क दिए? ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर 2, हामिद के अतिरिक्त इस कहानी के किस पात्र ने आपको सर्वाधिक प्रभावित किया और क्यों? ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर 3, महमूद ने कौन सा खिलौना खरीदा? ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर 4, हामिद के चरित्र की कोई 3 विशेषताएं लिखिए। ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर 5, ईदगाह कहानी के उन प्रसंगों का उल्लेख कीजिए जिनसे ईद के अवसर पर ग्रामीण परिवेश का उल्लास प्रकट होता है। ये निबंधात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर 6, ईदगाह कहानी का उद्देश्य स्पष्ट कीजिए। ये निबंधात्मक प्रश्न है। मैं सभी स्टूडेंट्स से ये भी कहना चाहूंगी कि इन प्रश्नों को कई बार बोर्ड परीक्षा में घुमा फिराकर पूछ लिया जाता है और उत्तर यही होता है, तो आप उस दृष्टि से प्रश्न को देखें और उसका जवाब दें, उसके उत्तर लिखें। पाठ बारह, पाठ 12 है स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन, जिसके लेखक है महावीर प्रसाद द्विवेदी।
पहला प्रश्न है, इस पाठ में आई प्राचीन कालीन विदुषी महिलाओं के नाम लिखिए। यह है अति लघुत्तरात्मक प्रश्न। प्रश्न नंबर दो है, रुक्मणी हरण की कथा कहाँ मिलती है? ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर तीन है, नाटकों में स्त्रियों द्वारा प्राकृत बोलना उनके अपढ़ होने का प्रमाण नहीं है, स्पष्ट कीजिए। ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर चार, ये सारा दुराचार स्त्रियों के पढ़ाने का ही कुफल है, इस पंक्ति में निहित व्यंग को स्पष्ट कीजिए। ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर पांच, बौद्ध धर्म के त्रिपिटक ग्रंथ की भाषा क्या है? ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। पाठ तेरह, अमर शहीद एकांकी। ये एकांकी लक्ष्मी नारायण रंगा की है। इसमें पहला प्रश्न है, अमर शहीद एकांकी का मुख्य पात्र कौन है? ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर दो, अमर शहीद एकांकी के आधार पर बताइए कि जैसलमेर जेल में गोपा को कौन कौन सी यातनाएं दी गईं? ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर तीन, अमर शहीद एकांकी के आधार पर सागरमल गोपा का चरित्र चित्रण कीजिए। ये निबंधात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर चार, मातृभूमि के दीवाने तन का जीवन नहीं मन का जीवन जीते हैं, इस पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर पांच, पुलिस अधीक्षक का क्या नाम है? क्या नाम था? ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर छह, सागरमल गोपा द्वारा रचित पुस्तकें कौन कौन सी हैं? ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। पाठ चौदह, आखिरी चट्टान, जिसके लेखक है मोहन राकेश। इसमें पहला प्रश्न है, सूर्यास्त के बाद लेखक के मन में क्या डर समाया? ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर दो, सूर्योदय कालीन क्षणों में लेखक ने क्या देखा? ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर तीन, कनाकोर के होटल में लेखक क्या भूल आया था? ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर चार, विवेकानंद ने कहाँ समाधि लगाई थी? ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर पांच, भारत प्रकृति का खूबसूरत उपहार है, पाठ के आलोक में इस कथन की व्याख्या कीजिए। ये निबंधात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर छह, कन्याकुमारी भारत के किस राज्य में है? ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। अगला पाठ है पाठ पंद्रह, ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से, इसके लेखक है रामधारी सिंह दिनकर। इसमें पहला प्रश्न है, कवि ने ईर्ष्या की बेटी का क्या नाम दिया है? यह अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है।
अगला प्रश्न है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने क्या सूत्र दिया है? ये भी अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर तीन, ईर्ष्या सबसे पहले किसको जलाती है? ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर चार, ईर्ष्यालु लोगों से बचने के लिए नीत्शे ने क्या उपाय सुझाया है? ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर पांच, चिंता को लोग चिता कहते हैं, इसके समर्थन में अपनी बात रखते हुए स्पष्ट कीजिए इस कथन को। ये निबंधात्मक प्रश्न है। मैं सभी स्टूडेंट्स से ये कहना चाहूंगी, महादेवी वर्मा का गोरा पाठ सिलेबस से हटा दिया गया है, इसीलिए इससे संबंधित प्रश्न आप लोगों से नहीं पूछे जाएंगे। अगला पाठ है हमारा लोक संत दादू दयाल। इसके लेखक हैं राम बख्श। इसका पहला प्रश्न है, दादू ने किस संप्रदाय की स्थापना की थी? ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर दो है, दादू खोल से क्या आशय है? ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर तीन, दादू ने निंदा स्तुति के बारे में क्या कहा? ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर चार, दादू पंथ के पंच तीर्थों के नाम लिखें। ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर पांच, दादू के गुरु का नाम क्या था? ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर छह, दादू ने अपने शिष्यों को क्या शिक्षा दी? ये निबंधात्मक प्रश्न है। अगला पाठ है हमारा लोक संत पीपा। ये संकलित पाठ है। इसका पहला प्रश्न है, संत पीपा का जन्म कब एवं कहाँ हुआ था? ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। दूसरा प्रश्न है, संत पीपा की पत्नी का नाम क्या था? ये अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। अगला प्रश्न है, लोक संत पीपा के जीवन चरित्र पर संक्षेप में प्रकाश डालिए। ये निबंधात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर चार, संत पीपा का चरित्र चित्रण कीजिए। ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। हमारा अंतिम पाठ है सड़क सुरक्षा। सड़क सुरक्षा, इसमें पहला प्रश्न है, नशीले पदार्थ अथवा शराब के सेवन करने के दुष्परिणामों पर टिप्पणी लिखिए। ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर दो, सड़क सुरक्षा का उत्तरदायित्व नागरिकों पर है या सरकार पर? इस विषय पर अपने विचार प्रकट कीजिए। ये निबंधात्मक प्रश्न है। प्रश्न नंबर तीन, कोहरे में वाहन चलाते समय चालक को क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए? यह लघुत्तरात्मक प्रश्न है। मैं सभी स्टूडेंट से ये कहना चाहूंगी कि यातायात नियमों से संबंधित संकेत चिन्ह भी पूछे जाते हैं परीक्षा में, तो आप उन संकेत चिन्हों से संबंधित प्रश्न भी तैयार कर लें। अगला प्रश्न है, निम्न लेखकों का परिचय दीजिए। पहले लेखक हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र, दूसरे हैं मुंशी प्रेमचंद, तीसरे हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी, चौथा है हमारे रामधारी सिंह दिनकर और अंतिम लेखिका है हमारी महादेवी वर्मा। इन सभी लेखकों का जीवन परिचय, रचनाएं, इन सब के विषय में जब मैंने क्षितिज पुस्तक के पाठ पढ़ाए थे तो इन सब के विषय में पढ़ाया था, काफी अच्छी तरह से अध्ययन कराया था, तो आप मेरे उन वीडियो को देख लें।
आज का मेरा ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आज का मेरा ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो भी नए व्यूवर्स हैं इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।